हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के साथ हम Applied Maths सेकंड का थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने चल रहे हैं, जिसका नाम है खंडशः समाकलन, integration by parts. Dear students, आज का ये लेक्चर इस चैप्टर का फर्स्ट लेक्चर है, सो बेहद इंपॉर्टेंट है। आज के इस लेक्चर में इस चैप्टर के सारे के सारे बेसिक्स हम कवर कर रहे होंगे, इसलिए डियर स्टूडेंट्स कॉपी और पेन निकाल लीजिए और हमारे साथ साथ सारे टॉपिक को ध्यान से समझिएगा और उसको नोट ज़रूर से ज़रूर करते हुए चलिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आइए हम आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने लिख रखा है, चैप्टर का नाम है खंडशः समाकलन अर्थात इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स है क्या। तो आप एक लाइन में जानेंगे कि इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स जो है डियर स्टूडेंट्स, वो मेथड ऑफ इंटीग्रेशन है। ध्यान सुनते चलिएगा, नोट करते चलिएगा, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना अगर आपको टॉपिक को ध्यान से समझना है। मेथड्स ऑफ इंटीग्रेशन है, मतलब समाकलन की विधि है, ठीक है, समाकलन की एक विधि है। जैसा कि प्रीवियस लेक्चर्स में हम आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं कि इंटीग्रेशन के अलग-अलग मेथड्स होते हैं। जैसे एक बेसिक जो फंडामेंटल फार्मूले हैं उनका यूज़ करके हम इंटीग्रेशन करते हैं, जो आपका पहला चैप्टर था। सेकेंड में हमने इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन अर्थात प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन सीखा, उसके बिहाफ पर किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं उनको हमने सॉल्व करना सीखा। अभी ये अगला मेथड हम सीखने चल रहे हैं जिसका नाम है खंडशः समाकलन, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। हम समझेंगे कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कब यूज़ किया जाता है, इसका यूज़ करके इंटीग्रेशन हम कैसे करते हैं। इसके लिए बेहद आवश्यक है कि इसके पीछे के जो टॉपिक्स आपको पढ़ाए गए हैं वो सब आपको अच्छे से आते हों, क्योंकि पुराने टॉपिक्स पुराने फार्मूलों का यूज़ रेगुलर यहाँ पर होता रहेगा। इसलिए आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको चैप्टर फर्स्ट और सेकंड नहीं तैयार है तो चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, चैप्टर फर्स्ट और सेकंड के सारे लेक्चर्स वहां पर अवेलेबल हैं, वहां से जाकर के उनको कंप्लीट कर लेंगे तो ये आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आइए हम समझते हैं। तो आपने ये समझ लिया होगा खंडशः समाकलन इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स क्या है, समाकलन की एक विधि है, मेथड्स है एक इंटीग्रेशन का। तो आइए देखते हैं कि इस मेथड का यूज़ करते हुए हम किस तरीके से इंटीग्रेशन करते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का यूज हम करते कब हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपको याद होगा कि आपने अवकलन में प्रोडक्ट रूल पढ़ा है, गुणा का नियम, प्रथम फलन दूसरे का अवकलन प्लस दूसरा फलन प्रथम हाँ ठीक है, प्रथम फलन दूसरे का अवकलन प्लस दूसरा फलन प्रथम का अवकलन, ये आप लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। फर्स्ट फंक्शन सेकंड का derivative plus second function first का डेरिवेटिव, ये आप लोगों ने डिफ्रेंसिएशन में पढ़ा था। दो फंक्शन जब प्रोडक्ट में है तब। उसी तरीके से जब दो फंक्शन हो प्रोडक्ट में हो, गुणे में लिखे गए हों, तो उन दोनों फंक्शन का इंटीग्रेशन करने के लिए या उस कंबाइंड फंक्शन का इंटीग्रेशन करने के लिए इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का यूज किया जाता है। तो एक लाइन में हम ये कह सकते हैं कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कुछ और नहीं है, समाकलन के गुणन का नियम है। ठीक है, जहां दो फंक्शन मल्टीप्लाई में रहेंगे वहां पर खंडशः समाकलन लगता है। अब आइए देखते हैं कि खंडशः समाकलन यूज कैसे होता है, जरा ध्यान से समझिएगा। देखो ध्यान डियर स्टूडेंट, ध्यान समझेंगे, चीजें आपको समझ में आएंगी। देखिए यहां पर जैसे हमने ले लिया दो फंक्शन एफ वन एक्स, ठीक, और दूसरा फंक्शन एफ टू एक्स ले लेते हैं। ध्यान समझ से चलना, नोट करते हुए चलिएगा। दूसरा फंक्शन क्या हो गया, एफ टू एक्स। अब यहाँ पर दो फंक्शन प्रोडक्ट के फॉर्म में आपको दिखने लगे। हमें क्या करना है, इनका इंटीग्रेशन करना है। दो फंक्शन प्रोडक्ट में है, इनके इंटीग्रेशन के लिए कौन सा समाकलन लगेगा, खंडशः समाकलन लगेगा, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगेगा। और कैसे अप्लाई होगा जरा उसको समझिए। इसका रूल होता है dear students, first function, first means f one x, second का इंटीग्रेशन एफ टू एक्स का इंटीग्रेशन। बात समझ में आ रही है? माइनस, थोड़ा जगह छोड़ के लिखिएगा, माइनस फर्स्ट का differentiation d by d x of f one x, second का इंटीग्रेशन, ठीक है, और उसके बाद फिर पूरे का इंटीग्रेशन। ये होता है डियर स्टूडेंट खंडशः समाकलन का फार्मूला। ध्यान समझना कैसे कैसे मैंने पढ़ा है, उस तरीके से आप लोग पढ़ेंगे तो ये आपको आसानी से याद हो जाएगा। और खंडशः समाकलन में हर जगह यही फार्मूला यूज होने वाला है, खंडशः का सूत्र यही है। इसको मैं एक बार पढ़ देता हूं फिर से। देखिए क्या है डियर स्टूडेंट्स, ये दो फंक्शन है f one x into f two x, इनका प्रोडक्ट रूल क्या कहता है, फर्स्ट फंक्शन सेकेंड का इंटीग्रेशन हो रहा है, माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन सेकेंड का इंटीग्रेशन फिर होल इंटीग्रेशन जो आएगा उस पूरे का फिर से इंटीग्रेशन किया जाता है। ये खंडशः का फार्मूला है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला है। इसको आप लोग नोट कर लीजिए, देन हम इसके आगे की बातें डिस्कस करता, करते हैं आपके साथ और अच्छे समझाते हैं। ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला आप सभी लोगों के सामने लिखा हुआ है। अब याद करिए, जब आपने डिफरेंशिएशन पढ़ा था, डेरिवेटिव जब पढ़ा था, तो वहां जब दो फंक्शन का प्रोडक्ट रूल आप लगाते थे तो वो क्या था, जरा एक बार हम रिमाइंड करते हैं। आपने पढ़ा था d by d x of f one x into में एफ टू एक्स। तो यहां पढ़ाया गया था कि फर्स्ट फंक्शन, ठीक है, और सेकेंड का डेरिवेटिव या आप कह सकते हैं डिफरेंशिएशन प्लस सेकेंड फंक्शन और फर्स्ट का डेरिवेटिव या आप कह सकते हैं डिफरेंशिएशन। ये था, ये आप लोगों ने डेरिवेटिव का प्रोडक्ट रूल पढ़ा हुआ है। अब इसमें क्या होता है डियर स्टूडेंट्स कि ये जो हमारा एफ वन एक्स है और एफ टू एक्स है, इसमें इसको फर्स्ट फंक्शन ले लें या इसको सेकंड फंक्शन, इसको फर्स्ट ले लें इसको सेकंड, या इसको फर्स्ट इसको सेकंड लेकर के हम प्रोडक्ट रूल लगाते हैं तो कोई समस्या नहीं होती है। लेकिन, लेकिन इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन जिसको चाहे उसको हम नहीं ले सकते हैं।
कभी-कभी क्या होगा कि आपको यहाँ पर जो दो फंक्शन देखने के लिए मिलेंगे उसमें एक का आपको इंटीग्रेशन आ रहा होगा, उसका इंटीग्रल होता होगा, दूसरे का नहीं होता होगा। तो जिसका इंटीग्रल नहीं होता होगा, देखो बार बार इंटीग्रेशन किसका हो रहा है, सेकेंड फंक्शन का इंटीग्रेशन हो रहा है ना। तो बार बार जब सेकेंड फंक्शन का इंटीग्रेशन हो रहा है उस सिचुएशन में अगर आप ऐसा कोई फंक्शन ले लेंगे सेकेंड जिसका इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं होगा तो ये खंडशः का सूत्र आप गलत लगा देंगे, वहां पर नहीं लग पाएगा। तो कुल मिलाकर के कहना यह है कि इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स में फर्स्ट फंक्शन किसे माने, सेकंड फंक्शन किसे माने, ये जानना आवश्यक होता है। तो नॉर्मली तो यही देखा जाता है जिसका इंटीग्रेशन हमें आता हो उसे हम सेकंड फंक्शन माने, लेकिन इसको अच्छे से समझने के लिए एक छोटा सा रूल बताया जाता है। उस रूल के माध्यम से हम लोग आसानी से रिकॉग्नाइज कर लेते हैं कि किस फंक्शन को हम फर्स्ट फंक्शन माने और किस फंक्शन को हम सेकंड फंक्शन माने। वो रूल क्या है जरा देखिए। उस रूल को कहा जाता है आई लेट रूल। क्या बोलते हैं? I let rule. इस आई लेट रूल के माध्यम से हम जो है फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन मानने में सुविधा महसूस करते हैं, आसानी से उसको हम कर लेते हैं। आइए समझते हैं कि आई लेट रूल क्या है, ध्यान से चीजों को समझेंगे डियर स्टूडेंट्स। अब देखो इसमें जो आई लिखा हुआ है, आई, फिर एल लिखा है, फिर ए लिखा है, टी लिखा है, ई लिखा है, सबका अलग अलग मतलब है। आई जो लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, ये स्टैंड्स फॉर, इसका मतलब होता है इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस। ध्यान समझना, इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। ध्यान समझ चलना, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, ठीक है। कौन कौन आता है इसमें? जैसे sine inverse x, cos inverse x etcetera, ठीक है। सिक्स हैं, sine cos tan cosec sec cot, ठीक है। तो ये है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, आई का मतलब होता है। उसके बाद एल लिखा है, एल का मतलब है लॉगरिथमिक, लॉगरिथमिक फंक्शंस, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, लघुगणकीय फलन। नोट करते चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, लघुगणकीय फलन, ठीक है। जैसे लॉग एक्स बेस्ड ई या लॉग एक्स बेस ए, ये सब जिसमें लॉग लगा हुआ होगा वो सब क्या होंगे, लघुगणकीय फलन होंगे। उसके बाद ए का मतलब होता है अल्जेब्रिक फंक्शन, अल्जेब्रिक फंक्शन, ठीक है, अल्जेब्रिक फंक्शन जिसको हम बोलते हैं बीजगणितीय फलन, बीज गणितीय फलन, जैसे यक्स स्क्वायर, यक्स की पावर एन, ठीक है, टू एक्स प्लस फाइव, ये सब आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये सब कौन से फंक्शन होंगे? अल्जेब्रिक फंक्शन होंगे, बीजगणितीय फलन होंगे। अभी आपको इस नियम के बारे में अच्छे से बताते हैं, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, ध्यान समझते चलेंगे, सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी, ध्यान समझते चलिएगा। और जितना टॉपिक आपको हम बताएंगे ना, उन सारे टॉपिक को आप लोग नोट जरूर से जरूर करते चलिएगा। बीच बीच में इसीलिए मैं हट भी जाता हूं कि आप स्क्रीनशॉट ले सकें या उसको नोट कर सकें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अभी जो टी लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, इस टी का मतलब है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन। टी का मतलब है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस, जिसको हम बोलेंगे त्रिकोणमितीय फलन, त्रिकोणमितीय फलन, ठीक है। आप त्रिकोणमितीय आप जानते ही हैं, sine x, cos x, tan x, ये सब। फिर लास्ट में आता है exponential function, exponential, exponential function, spelling थोड़ा सा मिस्टेक होगी, देख लेंगे। इसको बोलते हैं चरघातांकी फलन, जैसे e to the power x, a to the power x, ये सब। तो जरा देखिए, जब भी आप लोग डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करेंगे तो इतने ही टाइप के फंक्शन आपको वहां पर देखने के लिए मिलेंगे जितने यहां पर हमने लिख रखा है। तो अब इसमें आई लेट में जो वर्ड्स हैं वो किसी न किसी फंक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे आई का मतलब इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, एल का मतलब लॉगरिथमिक फंक्शन है, ए का मतलब अल्जेब्रिक फंक्शन है, टी का मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ई का मतलब एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। तो रूल ये है कि जो आई लेट में जो वर्ड पहले आता है, जो वर्ड सॉरी जो लेटर पहले आता है, उस लेटर से जो फंक्शन पड़ता है वह फंक्शन हमेशा फर्स्ट फंक्शन माना जाएगा, जो बाद में आएगा वो सेकंड फंक्शन माना जाएगा। इसका क्या मतलब है सर? जैसे आई है और ए है, मान लो कहीं पर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आ गया और अल्जेब्रिक फंक्शन आ गया, दो फंक्शन प्रोडक्ट में दे दिए गए, तो फर्स्ट फंक्शन किसे मानेंगे? पहले कौन आता है? आई, तो जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसको फर्स्ट फंक्शन माना जाएगा, जो अल्जेब्रिक फंक्शन है उसे हम क्या मानेंगे? सेकंड फंक्शन मानेंगे, और ये फार्मूला वहां पर अप्लाई करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर कहीं L मीन्स लॉगरिथमिक फंक्शन आ गया और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आ गया, उस सिचुएशन में फर्स्ट फंक्शन हम किसे लेंगे? लॉगरिथमिक फंक्शन को लेंगे, और सेकंड फंक्शन हम किसे लेंगे? ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को लेंगे, और इस फार्मूले को लगा करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। कहीं अल्जेब्रिक फंक्शन एक्सपोनेंशियल आ गया तो फर्स्ट किसे माना जाएगा?
अल्जेब्रिक को, और सेकंड किसे माना जाएगा? एक्सपोनेंशियल को। तो ये है आईलेट रूल, आप लोग समझ गए होंगे। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला क्या है वो आपके सामने लिखा हुआ है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। साथ ही साथ ये भी आपको समझ में आ गया होगा कब किस फंक्शन को फर्स्ट फंक्शन मानना है और कब किस फंक्शन को आपको सेकंड फंक्शन मानना है। ठीक है, अब आप इसको नोट कर लीजिए। तो मैं कुछ क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं जिससे आपको ये टॉपिक बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगा, समझ में आ गया होगा। I hope आप लोगों ने अभी तक फार्मूला जो है नोट कर लिया होगा। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा है तो एक बार अपने दोस्तों के साथ इस लेक्चर को ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिए, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स की हेल्प कर सकें। ठीक है, आइए एक प्यारा सा क्वेश्चन हम लेते हैं। Integration of x e to the power x, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है। अब ज़रा समझें कि <clears throat> सबसे पहले तो एक बार आप जान लीजिए कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला क्या है। क्या है देखिए, F one x into F two x d x लिखा है, तो क्या है फार्मूला? फर्स्ट फंक्शन सेकेंड का इंटीग्रेशन, ध्यान देना थोड़ा जगह छोड़ के लिखा जाता है, फर्स्ट का डिफरेंशिएशन और सेकेंड का इंटीग्रेशन, और फिर बाद में जो आएगा उस पूरे का इंटीग्रेशन। ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला है जो अभी हमने आपको सिखाया। अब वो चीज़ इसमें हमें अप्लाई करना है, लेकिन उसके लिए हमें यह समझना है कि इसमें फर्स्ट फंक्शन हम किसे लेंगे और सेकेंड फंक्शन हम किसे लेंगे। तो उसके लिए हम हेल्प किसके लेंगे डियर स्टूडेंट्स, हम हेल्प लेंगे आईलेट रूल की। किसकी? आईलेट रूल की। तो इसमें ये बोलो कौन सा फंक्शन है, अलजेब्रिक फंक्शन है, और ये कौन सा फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। तो अलजेब्रिक फंक्शन देखो पहले है और एक्सपोनेंशियल बाद में है। तो फर्स्ट फंक्शन हम किसे लेंगे, इसे, और सेकंड फंक्शन किसे लेंगे हम, इसे। और यहां पर हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई कर देंगे। आइए समझते हैं और इसको हम सॉल्व करते हैं। X e to the power x, first function हमारा ये है, सेकेंड फंक्शन हमारा ये है, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है। रूल लगाइए, फर्स्ट फंक्शन, फर्स्ट मतलब क्या लिखा जाएगा, एक्स, ध्यान समझना, और सेकेंड का इंटीग्रेशन, किसका इंटीग्रेशन भैया, e to the power x का इंटीग्रेशन, आराम से चलेगा, माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, थोड़ी जगह छोड़ते क्योंकि बाद में इंटीग्रेशन का निशान लगाना होता है। फर्स्ट का डिफरेंशिएशन मतलब किसका डिफरेंशिएशन, एक्स का, और सेकंड का integration means e to the power x का, फिर जो आएगा उस पूरे का हमें फिर से इंटीग्रेशन करना होता है। यह है हमारा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। अब इसी को हम सॉल्व कर लीजिए, इसी को हम सॉल्व कर लें। अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको पुराने कंसेप्ट पता होने चाहिए। मैं बार बार बोल रहा हूं कि पुराने लेक्चर्स अगर आपने नहीं देखा है, <clears throat> पुराने चैप्टर्स आपको नहीं तैयार हैं, जो चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारे टॉपिक अच्छे से कवर किए गए हैं, सारे टॉपिक आप जाकर के वहां से देख सकते हैं, उनको तैयार कर सकते हैं, जिससे आगे की जर्नी में आपको समस्या नहीं होगी। ठीक है, आइए बात करते हैं हम। अब यहाँ x लिखेंगे, अब e की पावर x का डेरिवेटिव क्या होगा, e की पावर x ही होगा, लिख दीजिए, माइनस x का, सॉरी इंटीग्रल x का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, वन, ठीक है, और उसके बाद फिर देखो x का डिफ्रेंसिएशन वन हो गया और e की पावर x का इंटीग्रेशन कितना हो गया, e की पावर x, तो यहाँ e की पावर x लिख दीजिए और dx लिख दीजिए। समझ गए ना बात को, आगे बढ़िए, x e to the power x minus e की पावर x का इंटीग्रेशन फिर से कितना होगा, e की पावर x। इंटीग्रेशन समाप्त होने के पश्चात हम c प्लस कर देंगे, e की पावर x कॉमन ले लो, x minus one plus c, ये डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, आंसर हो जाएगा। तो आपने देखा केवल और केवल जैसे ही हमने यहाँ पर फार्मूला अप्लाई किया वैसे ही ये क्वेश्चन हमारा इंटीग्रेशन बाय पार्ट से कितना इजीली सॉल्व हो गया। अभी आप इसको नोट करिए, अभी दो चार क्वेश्चन हम और करते हैं, ठीक है, दो चार क्वेश्चन हम और करते हैं, देन आपको अभी अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा, खूब अच्छे तरीके से इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स आप लोग समझ पाएंगे। देन हम इस इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का यूज करते हुए कुछ फार्मूलों का डेरिवेशन करेंगे और उसके बाद फिर उनका यूज करते हुए हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। आइए अगला क्वेश्चन लेते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। हमारे साथ अब आप लोग भी सॉल्व करते हुए चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन है x सेक स्क्वायर x का इंटीग्रेशन। ध्यान दें, क्वेश्चन है x सेक स्क्वायर x का इंटीग्रेशन, इसका हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। तो जरा देखो ये कौन सा फंक्शन है, अलजेब्रिक, और ये है ट्रिग्नोमेट्रिक। आई लेट रूल जब आप अप्लाई करते हैं, आई लेट रूल जब आप अप्लाई करते हैं तो देखो ट्रिग्नोमेट्रिक बाद में आता है, अलजेब्रिक पहले आता है। तो इसका मतलब यह है कि फर्स्ट फंक्शन हम इसे लेंगे और सेकंड फंक्शन हम इसे लेंगे। अलजेब्रिक फंक्शन को फर्स्ट फंक्शन और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को हम क्या मानेंगे, सेकंड फंक्शन मानेंगे, और इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का जो फार्मूला है वो हम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। ठीक है, चलिए अप्लाई करिए। क्या है, फर्स्ट फंक्शन मतलब यक्स, सेकंड का integration mean sec square x का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव मतलब डिफरेंशिएशन, तो किसका डिफरेंशिएशन, यक्स का, सेकंड का इंटीग्रेशन सेक स्क्वायर एक्स का, और फिर से पूरा जो आता है उस पूरे का हमें क्या करना होता है, इंटीग्रेशन करना होता है। ये फार्मूला है, अप्लाई कर दीजिए। अब जरा समझिए, यक्स सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, सबको याद होगा, tan x होता है, माइनस, अब यहां देखिए यक्स का डेरिवेटिव कितना होगा, वन, और सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल कितना होगा, tan x होगा और dx होगा। अब आपको याद हो तो tan x का इंटीग्रेशन आपको पढ़ाया गया है, अगर आपको याद है tan x का डिफ्रेंसिएशन तो आप लोग आसानी से उसको कर लेंगे, और अगर नहीं याद है तो फिर आपको समस्या होगी। तो यहाँ पर हमें लिखना होगा x tan x, और इसका डेरिवेटिव आपको याद है, लॉग मॉड ऑफ माइनस में आता है, अगर प्लस में उसको आपको करना है तो सेक एक्स लिखेंगे, तो यहाँ कितना आएगा, log mod of sec x plus में सी, ये इसका रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा क्यों हुआ भाई, जरा समझ लेते हैं। टेन एक्स का जो इंटीग्रेशन है वो minus log mod of cos x plus c होता है, या इस माइनस को हटाते हैं तो log mod of sec x plus c होता है। ऐसा आपको इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन में डिराइव करके दिखाया गया है, तो वो फार्मूला यहाँ पर अप्लाई हो गया और ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। ठीक है, देख लीजिए, समझ लीजिए, फर्स्ट फंक्शन कैसे लेट करना है, सेकंड फंक्शन कैसे लेट करना है, इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स के फार्मूले को कैसे याद करना है। जैसे मैं बोल रहा हूँ इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का फार्मूला, वैसे ही आप लोग जब बोलेंगे तो आपको तुरंत से तुरंत वो तैयार हो जाएगा। एक बार मेरे साथ आप लोग जरा पढ़िए तो इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का फार्मूला क्या है। फर्स्ट फंक्शन, जरा सुनिए हमारे साथ, फर्स्ट फंक्शन सेकेंड का इंटीग्रेशन, फर्स्ट फंक्शन सेकेंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन सेकेंड का इंटीग्रेशन, फिर होल इंटीग्रेशन पूरे का। इसको आप बार बार लिख करके उसको पढ़ेंगे, बार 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 लिखेंगे, बार बार पढ़ेंगे, देन वो आपको तैयार हो जाएगा। ठीक है, एक बार दो बार जहां लिखेंगे आपको तैयार हो जाएगा। ठीक है, देख देख करके आपको फार्मूला नहीं अप्लाई करना है, इसको ध्यान रखिएगा। मैं लिखता हूं एक बार फिर आपको याद कराने का प्रयास करता हूं, मेरे साथ लिखिए और इसको जरा रिवाइज करिए, है ना। ये दो फंक्शन है इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स, क्या है भाई, first function means f one x, second का integration means f two x का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का differentiation means f one x का डिफरेंशिएशन, फिर सेकेंड का इंटीग्रेशन एफ टू एक्स का क्या इंटीग्रेशन, फिर पूरे का क्या होगा इंटीग्रेशन। ये है हमारा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। ऐसे आप लोग पढ़ेंगे, पढ़ पढ़ के लिखेंगे, देन आपको ये तैयार हो जाएगा। फर्स्ट फंक्शन सेकेंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन सेकेंड का इंटीग्रेशन फिर पूरे का इंटीग्रेशन। यह है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला जो आपको याद होना चाहिए। कितने लोगों को याद हो गया जरा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि सर मुझे इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला याद हो गया। और ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स आपको कैसा लग रहा है, किसी प्रकार का कोई डाउट तो नहीं आ रहा है मन में? अगर किसी प्रकार का कोई डाउट आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, मैं आपकी मदद करने का प्रयास करूंगा। अगला क्वेश्चन जरा देखते हैं, integration of x a to the power x. ठीक है, आप फिर से आईलेट को समझिए ध्यान से, आपके दिमाग में आईलेट रूल हमेशा से रहना चाहिए। अब कौन कौन सा फंक्शन है इसमें, ये अल्जेब्रिक फंक्शन है या एक्सपोनेंशियल फंक्शन है? तो अल्जेब्रिक और दूसरे में क्या आता है एक्सपोनेंशियल। तो इसका मतलब फर्स्ट फंक्शन आप किसको लेंगे, अल्जेब्रिक को, सेकंड फंक्शन किसको लेंगे आप, एक्सपोनेंशियल को, और इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स आप अप्लाई कर देंगे। तो ये आपका फर्स्ट फंक्शन हो गया और ये सेकंड फंक्शन हो गया। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई कर दीजिए, तो क्या लिखेंगे, फर्स्ट फंक्शन सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, सेकेंड का इंटीग्रेशन, फिर पूरे का क्या लिखा जाता है, इंटीग्रेशन। ये है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, हमने अप्लाई कर दिया। अब a की पावर x का डेरिवेटिव होता, इंटीग्रल होता है a की पावर x अपान में log a base e, है ना, माइनस x का डेरिवेटिव वन होगा। A की पावर x का हम क्या लिखेंगे, a की पावर x अपान में log a base e, ये आ जाएगा। यहाँ पर ध्यान से समझते चलिए डियर स्टूडेंट्स, आपको चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी। अब जरा समझिए आगे इसको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ क्या होगा, x a की पावर x अपान में log a base e। अब यहाँ पर ये जो one upon log a base e बाहर कर लो, कांस्टेंट है, a की पावर x हमारे पास बचेगा। इसका फिर से हम इंटीग्रेशन कर देते हैं और देखते हैं क्या हमें मिलता है। इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा x a की पावर x अपान में log a base e minus में इसका फिर से लिखो माइनस वन अपान में log a base e रहेगा, उसके बाद इसका a की power x log a base e फिर से आ जाएगा और c तो हमें ऐड ही करना पड़ेगा। अब इसको थोड़ा सा हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख देते हैं तो क्या मिलेगा, x a to the power x upon log a base e minus a की पावर x अपान में log a base e का होल स्क्वायर प्लस में c, ये हो जाएगा। चाहे तो हम इसमें थोड़ा सा कॉमन वॉमन ले लें, कॉमन लेकर के लिख लें, या कॉमन लेके नहीं लिखना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं, उसमें कोई समस्या नहीं होगी। अभी तक आप लोगों ने जितना भी क्वेश्चन सॉल्व करा वो सारे क्वेश्चन आपको कुछ ऐसे दिख रहे हैं कि बहुत आसान है। जो पहले नंबर पे लिखा है वही फर्स्ट फंक्शन हो जा रहा है, जो दूसरे नंबर पे लिखा है वही सेकंड फंक्शन हो जा रहा है। ठीक है, अब जरा आगे बढ़िए, ध्यान से चीज़ों को नोट करते हुए चली गई, इसलिए क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं जिससे आप लोग क्वेश्चन को नोट कर सकें। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हम एक और करेंगे, x square log x, x square log x base e इसका। अब ये अल्जेब्रिक है और ये क्या है भाई, लॉगरिथमिक है। तो आईलेट में लॉगरिथमिक पहले आता है, अल्जेब्रिक बाद में आता है। तो फर्स्ट फंक्शन हमें किसको लेना पड़ेगा, इसको, और ये हमारा क्या होगा, सेकेंड फंक्शन होगा। अब हम यहाँ अप्लाई करेंगे इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। करिए, फर्स्ट फंक्शन मतलब log x base e, second का इंटीग्रेशन मींस एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, फर्स्ट कौन है भाई, log x base e, second का इंटीग्रेशन और फिर जो कुछ भी आएगा उस पूरे का फिर से इंटीग्रेशन, यही तो है इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का रूल। अब याद हो गया होगा शायद आप लोगों को अभी तक, ठीक है। यार बड़ी मेहनत से आप लोगों को लेक्चर प्रोवाइड कराता हूँ। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा है, चीज़ें सही लग रही हैं, तो अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को शेयर ज़रूर कर दिया करिए, ठीक है। उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। मुझे लगता है कि हमारे लेक्चर से ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को लाभ हो रहा है और फिर और मन से आप लोगों को लेक्चर प्रोवाइड कराने की इच्छा होती है। आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। क्या हो जाएगा, log x base e into ये होगा x की power three by three minus log x base e जो है इसका डेरिवेटिव वन अपान एक्स होगा, इसका इंटीग्रल x की पावर थ्री बाई थ्री होगा और यहाँ पर ऐसा होगा, ये कट ही जाएगा। यहाँ पर जरा सॉल्व करते चलिए, यहाँ बचेगा आपके पास log x base e into x cube by three minus यहाँ पर आएगा एक्स स्क्वायर बाई थ्री का इंटीग्रेशन, ठीक है। सॉल्व करते चलते हैं, कोई समस्या नहीं है। इसको हम लिख सकते हैं x cube log x base e upon में थ्री इसको लिख देंगे और यहाँ पर वन अपान थ्री बाहर कर लीजिए, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रल हो जाएगा एक्स की power three by three plus में सी हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में जरा इसको लिख देते हैं, क्या आ जाएगा, x cube log x base e upon में थ्री और माइनस में वन अपान नाइन एक्स की पावर थ्री प्लस में सी। चाहें तो कुछ कॉमन वगैरह ले लें और ना चाहें तो ऐसे ही रहने दें। तो ये भी क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा और I hope आप लोग इसको, ठीक है, हो जाएगा, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। अब ये जो क्वेश्चन हमने आपको सॉल्व कराया ये इंटीग्रेशन में पहले टाइप का क्वेश्चन था, इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स में टाइप फर्स्ट था जितना भी क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व कराया। ये सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनमें इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स केवल एक ही बार अप्लाई करने पर क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। अभी आपको कई सारे फंक्शन ऐसे देखने के लिए मिलेंगे जिसमें इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स एक से अधिक बार लगाना पड़ता है। इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स के फार्मूलों का यूज़ करते हुए और हम लोग कुछ डेरिवेशन भी करेंगे और उनकी हेल्प से हम आगे चल के प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो काफ़ी सारी चीज़ें हमें इस चैप्टर के अंतर्गत सीखनी है। एक्सरसाइज तो एक ही है लेकिन टॉपिक कई सारे हैं और अगर आपने यहाँ तक इंटीग्रेशन बाई यहाँ तक पढ़ लिया तो आगे की समस्याएं आपकी जो है एकदम आसान हो जाएंगी और चीज़ें ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएंगी। तो ये इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का आज जो लेक्चर था, इस इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स में हमने आपको जो कुछ भी समझाने का प्रयास किया, मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी और कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। एक बात, कुछ क्वेश्चन, कुछ फंक्शंस ऐसे भी होते हैं डियर स्टूडेंट्स जिसमें हमें जो है जैसे कभी-कभी आ जाता है log x base e, इसका इंटीग्रेशन करने के लिए आ गया। तो इस केस में जो हमारा सेकेंड फंक्शन होता है वो वन लेकर के सॉल्व किया जाता है। ये थोड़ा स्पेशल केस है, इसको ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। लॉग एक्स बेस टू, यहाँ वन ले लेंगे सेकेंड फंक्शन को, तो क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन मतलब log x base e, second का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन और सेकेंड का इंटीग्रेशन और फिर पूरे का क्या हो गया, इंटीग्रेशन। इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। अब वन का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स, तो लॉग एक्स बेस ई यहाँ आ गया और माइनस, अब लॉग एक्स बेस ई का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, वन अपान एक्स, और इसका क्या होगा, एक्स और डी एक्स। अब ये एक्स एक्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो यहाँ बचा कितना, x log x base e minus, तो वन जो है इसका इंटीग्रल कितना होगा, एक्स प्लस में सी, एक्स कॉमन ले लें तो कितना बचेगा, log x base e minus one plus में सी। ध्यान रखिएगा ये लॉग एक्स का इंटीग्रल होता है, अक्सर कई कई जगहों पर इसको हम डायरेक्ट भी यूज करते हैं, तो ध्यान रखना log x base two e में इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स अप्लाई करने के लिए जो हमारा सेकेंड फंक्शन है उसे क्या लेना होता है, वन लेना होता है। सेकेंड फंक्शन को वन लेकर के तब हम इसको इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स अप्लाई करते हैं, देन ये हमारा आसानी से क्या होता है, सॉल्व हो जाता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने आप सभी लोगों के साथ डिस्कस की। आई होप आपको सारे टॉपिक बेहद अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको लेक्चर में किसी प्रकार की कोई कहीं समस्या दिखी है तो आप प्यारा सा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, हम आपकी मदद करेंगे और चीज़ों को समझाएंगे। डियर स्टूडेंट्स, आपका लेक्चर ऐसे ही लगातार चलता रहे, इसके लिए आप सभी लोगों के सपोर्ट की अति आवश्यकता है। ठीक है, आप लोग सपोर्ट करेंगे, लेक्चर को शेयर करेंगे तो लेक्चर रेगुलर चलता रहेगा। आपके सिलेबस को एक कंपैक्ट तरीके से आप लोगों को प्रोवाइड कराएंगे, सारी चीज़ें आपको बेहद अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर को यहीं समाप्त करते हैं। काफ़ी अच्छा लेक्चर मेरे हिसाब से रहा है, आपके हिसाब से ये लेक्चर कैसा रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे तो ज़्यादा, अ, अच्छा लगेगा। और अगर पुराने जो चैप्टर्स दो हमने आपको पढ़ाए हैं, पुराने का मतलब इसी साल हमने पढ़ाए हैं, इसके पहले भी हम इसको पढ़ा चुके हैं, लेकिन एक बार नए तरीके से आपको फिर से पढ़ा रहे हैं। तो अगर आपने पुराने लेक्चर्स को नहीं देखा है तो चैनल पे प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, साथ ही साथ उस प्लेलिस्ट का लिंक हम हर एक लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में देते रहते हैं, जिससे पुराना कोई भी लेक्चर आपका छूटा हो तो उसको आप लोग देख सकें और उसको समझ सकें। तो आप पुराने लेक्चर को देख करके अपना पुराना भी तैयार कर लीजिए और हमारे साथ साथ पढ़ने का प्रयास किए। टाइम से शाम को सात बजे क्लास होती है, उस समय अगर आप आते हैं हमारे साथ पढ़ते हैं तो आपको विश्वास दिलाता हूं कि Applied Maths सेकंड में कहीं की किसी प्रकार की समस्या आपको नहीं आएगी। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।